सर्वे भवन्तु सुखिनः। माया नश्वर अनित्य परिवर्तनशील। भाग माइनस चौदह। जो गुरु उपदेश के अनुरूप हो ग्रहण करें। माया यानी कि नश्वर अनित्य परिवर्तनशील पदार्थ शक्लों के आकर्षण के कारण ही इन्द्रियों के विषय रूप, रस, गंध, शब्द, स्पर्श, इन पांचों के संयोग के कारण कामनाएं, वासनाएं उत्पन्न होती है और इसी माया से आकर्षण के कारण मनुष्य का मन विकार यानि कि काम, क्रोध, लोभ, मद, मोह से ग्रसित हो जाता है और संसारी के मन में इसके कारण दो ही भाव उपजते हैं, प्रथम राग का, द्वितीय द्वेष का। जब तक यह दोनों भाव मन से नहीं मिटते, मुक्ति भी असंभव है। वैरागी के मन से यह दोनों ही भाव मिट जाते हैं और वह जीवनमुक्त हो जाता है। यानी कि सारे जगत के प्राणियों से निष्काम प्रेम का भाव, करुणा, मैत्री, मुदिता का भाव, ना ही कोई मित्र यानी कि सभी से अनासक्ति, ना ही कोई शत्रु यानी कि सभी से द्वेष रहित अनासक्ति, मन में सबके भले की भावना। आंखें सर्वाधिक संस्कार वृत्ति निर्माण में आंखों, श्रवण इंद्री का महत्वपूर्ण योगदान होता है। इस संसार में विकारों के पीछे सबसे बड़ा कारण आंखें ही हैं। जैसे मोबाइल कैमरे से खींची गई तस्वीरें मोबाइल में संग्रहित आ जाती है, तो उसी तरह इन आंखों ने जन्म जन्मांतरों से ना जाने कितनी ही तस्वीरें खींचकर मन के माध्यम से चित्त में संग्रहित कर रखी हैं और साक्षी भाव, दृष्टा भाव के अभाव में पूर्व जन्मों में इन आंखों ने यही कार्य किया था, वर्तमान में भी कर रही है। और जब तक मन वश में नहीं होता, तब तक हर जन्म में यह आंखें शक्लों, पदार्थों की तस्वीरें खींचती ही रहेंगी और चित्त में संग्रहित करती ही रहेंगी। जिसकी आंखें दर्पण की तरह हो जाती है, उसका यह तस्वीर खींचने व चित्त में संग्रहित करने का क्रम रुक जाता है। जो भी सामने आता चित्र दिखाई देता है, सामने से हटते ही चित्र भी गायब हो जाता है और मुक्ति का मार्ग प्रशस्त हो जाता है। मनुष्य के मन में अधिकतर जो वासनाएं जागती हैं उनमें आंखों की भूमिका सर्वाधिक होती है। जनरेंद्री से संबंधित काम विकार में आंखों की सबसे अहम भूमिका होती है। स्वादु पदार्थों को भी प्रथम आंखें देखती है और स्वादु पदार्थ से राग मोह उत्पन्न करने में अहम भूमिका निभाती है। धन, संपत्ति, वैभव, ऐश्वर्य को देखकर जो लोभ, मोह, राग उत्पन्न होता है, उसमें भी आंखों की अहम भूमिका होती है। अपार धन को आंखों से देखकर अंग्रेजों ने उसके लोभ में मोह, राग जगने के कारण साम दाम दंड भेद व फूट डालो राज करो की नीति से भारत को गुलाम बनाया, जबकि उनका धर्म ऐसा करने की अनुमति नहीं देता। इसमें आंखों की अहम भूमिका थी। खिलजी की आंखों ने महारानी पद्मिनी को देखा और उस रूप दर्शन के कारण लाशों का ढेर लग गया और महल में रहने वाली दासियों, रानियों को महारानी पद्मिनी के साथ जौहर करना पड़ा, जबकि इस्लाम में भी स्वेच्छा से ही निकाह की अनुमति है, ताकत के बल पर ऐसा करने की अनुमति नहीं है। लगातार माइनस पंद्रह।